कि नमश्कार स्वागत है आपका थ्रिमेडी में मोगिल सीनियर सक्रेंडी स्कूल हिंदी की ओन्नाइन क्लास में आज मैं आपको करवाने जारूं अभ्याक्रण से विराम चिन थीक है बहुत बार आपने पढ़ा होगा चोटी कक्षाओं से ही आप पढ़ते आ रहे हैं कि विर चूटी या बढ़ते चले जाते हैं शिरू-शिरू में आपने पढ़ा होगा तो हम आपने तह़े आपको समझना होगा कि विराम, चिन होते क्या है नहीं सrus पेला है, किसे कर दोलते हैं हुम अपने अपने बोलने को अपनी वानी को उसमें उतार चड़ाव ले कर आते हैं – यानि कि कभी हम अपनी वानी को आपनी आवास को वह कभी तेज कर लेते हैं कभी हम नहीं रुखते हैं लेकिन जब हम वाक्य को लिखते हैं तो हम इसे उतार चढ़्म को किस अज़े से दर्शाथे हैं हम कुछ चिनों के द्वारा जिल कहा जाता है कि वाडी के उतार चड़ाओं को दर्श आने वाले चेन, ठीक है, विराम का आथ होता है रुखन, यानि कि कई वार बाकिये लिखते समय हमें कुछ देर के लिए रुखना पड़ता है, कभी हमें नहीं रुखना पड़ता है, तो वो सारी चीजे हम इनी चिनों के द्वारा दर सबसे पहला जो विराम चीन होता है रोता है बिटा पू्ण विराम पूर्ण, अब य assert को कूंγ, पूंड का अर्थ ही होता है, कूरा, यानि जब आपका वाके पूरा हो जाता है को को हम दो पाते है कूरा और पूर्ण विराम सिर्फ ये दंडर खुता है, कई बार जो है, हम हम क्या करते हैं? हम इसके लेगि बिंदी लगाघाते हैं, लेकिन ये गलत है, बिंदी नहीं आएज ये सिर्फ डड़ाएगा, इसे रूप मोण विराम होते हैं, जो वाके के कुराओं ने पड़ लगता है, उसके वाद आता है अल्ब विराम, जैको, अल्ब का मतलब क्या होत तोड़ा हैব, जब हो वाकिए लिखते समय सिर्फ फोड़ी जी दिए के लिए रखते हैं So, तो वहां पर हम ये अलुविरान लगाते हैं यह अमारा अलुविरान है, जैसे मैंने केला संत्रा आम खाया, अब केला, संत्रा, आम इन तीनों के बीच में हम अल्व विरान का प्रयोकर हैं। उसके बाद तीसरा है हमारा अर्ध विरान। अब देखो अर्ध विरान, अर्ध का मतलर क्यों आधा है। यानि कि पूर्ड विरान से तो हम कम समय के लिए रुखते हैं। पूर्ड विरान तो हमें पता है न कि हम पूरा वाक्या बतम हो जाता तब रुखते हैं। लेकि पूर्ड विरान से कम समय के लिए रुखते हैं। और अल्ग विरान से थोगा से ज्यादा समय के लिए रुखते हैं। और अर्ध विरान का प्रयोग हम कहां करते हैं। इसके बाद लगा है आपका प्रेशन बाचन चिन देखो इसके तो नाम से ही आपको पता चलगा है कि ये प्रेशन पूछने पर लगाया जाता है तो जिस वाक्य में आपको लगता है कि यहां किसी प्रेशन को पूछा गया है तो वहां जरू हमारा प्रेशन बाचन चिन उसक यह समान आर्थक शथ्दों का प्रियूखरते है। समान आर्थत नहीं बब किकी समान शथ्टों का प्रियूखरते है। विलॉम शथ्द जैसे दिन रात, ओपन नीचे विड़े हो गया, विलॉम शथ्दॹ thing, उनके बिच में योजचिन आता रहे इसके अलावा जब आप एक ही शब्ल को दो बार लिखते हैं जैसे कौन-कौन साथ-साथ कभी करने हैं तब भी हम योज़वचितर पर लिखते हैं उसके बाद है हमारा हंसपद देखो हंसपद क्या होता है हंसपद जब हम आपने देखा भी होगा आप जैसे कक्षा में हम जब आपको बोड़ पर काम करवाते हैं तो कई पर क्या होता है ना कि हम को इस शब्ल बीच में लिखना भूल जाते हैं या कोई पूरा बाक्य हम छोड़ देते हैं हम भूल जाते हैं तो वहाँ पर ना यह हंसपद लिखकर और उसी के ऊपर हम उस शब्ल को या उस बाक्य को लिखते हैं तो हमारा कहने का तरफ पर है कि इसका अर्थ होता है कि जो बाक्य है या जो शब्ल गए है वो हम यहां इसको अंसपद लगा के लिख दिये कि यह यहां पर आएगा उसके बाद आपका विस्मयादी बोदक चीन अधिकों विश्मयादी विस्मयादी करत क्या होता है खैरानी यानि कि जब हमारी मन में हश यानी खुशी दुख गुणणा गंदफ़ी इस थे की भाभ आते हैं तो हम वहां विस्मयादी बोदक चिन लगाते हैं आपका लागव जिन, आपको लागव, लागव, लागव शब्द किससे बना है, लगू, लगू का अतुत है छोटा, यानि कि जब हम किसी भी शब्द को छोटा करके लिखते हैं, संख्षित रूप देते हैं उसको, तो वहां हम लगव जिन रहते हैं, जैसे हम डॉक्टर लगिनों निर्देश दे रहे हैं, निर्देश यानि जब हमें कोई बात के लिए हैं, तो उस बात को कहने से पहले रहे हैं, निर्देश अक्षे लगाते हैं, और देखें, निर्देश अक्षे चिन और योजद चिन में क्या अंतर हैं, सिर्फ आकार का अंतर है, योजद estä purl विर्ण का आत होता है", देखेी जब हम किसी भी उधारंज में, अगली लाइन में लिखते हैं, जैसे DR लिंगं के दो वे दोते हैं और उससे नीचे वाली लाइन में poly उर bot पहותे हैं उसके बाद हो हम उधारंजन लोगोटरंजन जब किसी कवी का, किसी कहानी का आपके लेखिक का नाम हम का दिखाना चाहथे दर्शाना चाहथे हैं मुख्य-रूपसे यह तो वहाँ उधरणच लगता है एक हर्या उधरणचनु और जब हम किसी के कही गई बात को को जो का जो लिखते हैं उसमें कोई बदलाइं महले करते हैं वहाँ लगता है मतली आखान्या दोरा दर अबल दिए तो ही ओर्त है लिए लोगता है और दर अबलता का उसके बात है कोश्टक का रर्ध की इसको कि आप अमरी जीम की ब्राकेकस के बने तो इस कोश्टक चिन का प्रयोग करने कहा करते हैं हम जब हमें किसी शब्द का अर्थ बताना होता है यानि कोई भी मुश्किल शब्द आ जाता है हमें उसका अर्थ बताना है तो हम ऐसे कोश्टक चिन लिका कर उसका अर्थ बताते हैं तो इस तरह से हमारी जो विराम चिन हैं वो बारा होते हैं और्ड विराम, अर्ध विराम, प्रशन वाचक चिन, योज़त चिन, हन्स पल्ग, इसम्यादी वोदिक चिन, लागो चिन, निर्देशब चिन, विवरण चिन, उधर्ण चिन और कोश्ट चिन उमीद करते हूं कि इस वीडियो के द्वरा विराम चिन से समंदित आपके जो भी समस्तर हैं वो सबब हर हो गए होगी है इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवत